सबी बाईयों को नमस्कार सबी का सुवागत करते हैं आपके अपने चैनल यादव डेरी फार्म पे यादव डेरी फार्म रेगुलर अच्छे पसू दिखाने का एक माद्यम मातर जिसमें रूटीन से हम सेल परचेज करने वाले पसू पालक हूँ वो चाहे व्यपारिक वरग के जो एक साथ इकठे पसू जो आज पचास पचास साथ साथ मैंसे दिखा रहे हैं एक दोर था जब गाउं गाउं गों के पसू खरीदे जाते थे लेकिन आज सोशल मेडिया के जरिये रूटीन से आपको बार-बार अच्छी क्वालेटी के जो पसू हैं वो कैमरे के सामने लेके आने का जो परियास उसमें यादव डेरी फार्म चैनल रूटीन से वीडियो लेके आ रहा है सबसे पहले जो भाई पहली बार इस वीडियो को देख पा रहे हैं वो चैनल को सबस्क्राइब करें साथ ही में बेल आइकेन प्रेस करें ताकि इन फ्योचर हम जो भी न्यू वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे आज की वीडियो हम कहेंगे एक काफी अच्छी क्वालिटी की जोटी के लेके आ रहे हैं सबसे पहले जो ओनर है उससे मिलवाते हैं बाद में जोटी के बारे में डिटेल से जानेंगे नमस्कार जी बाई सबसे पहले अपना एड्रेस बताएं जो बाई ने जुड़े उनको जी जी तो अभी जो केमरे के सामने जोटी है बाई सब कौन से ब्यात की अच्छा फर्स्ट में कितना दूद निकार रख़े जी जी अभी कितना टाइम हो गया बच्चा दिया उस दिन को अगर काउंट करते हैं तो एक अपता साथ दिन होगे नहीं तो छे दिन अभी कितना दूद है मोगे पे तयार कटडा है कटडी साथ में कटडा है कटडा एक बार इसको खोले ना भाई साब पहले ब्यात में जहां से खरीदी है उन्होंने 15 किलो दूद रेकमेंड किया था लेकिन दूसरी बार बच्चा दिया और भाई का कहना है कि 14 किलो दूद आप पहले ब्यात का मान सकते हैं और आज मोके पे कितना बता रह भाई आप 14 लिटर दूद मोके पे तैयार है बिलकुल जो बात करें इसकी अडर की क्वालेटी की थनों की क्वालेटी काफी अच्छी बिलकुल छोटे सीग की थोड़ी अगर बात करें कमजोर है लेकिन जो कमजोर पसू होगा ले ओ भाई निच्चे से काफी अच्छे अडर जोसिला और थनो की क्वालिटी बिल्कुल मूठी आकार के साथ में सामने आप जो मेल काफ है वो देख पा रहे हैं जोटी की बात करें थोड़ा खून कम है कमजोर है जहां जिस पसुपालक से इन्होंने खरीदी है जोटी नीचे से काफी अच्छी है साइड से आप नसे देख पा रहे हैं जो अच्छे और दुदारू पसुमें मिलेगी तो बाइस अब जो अच्छे दूद वाड़ा हो गया है इस टाइप का क्योंकि वो दुनिया की सबसे जादा दूद देने वाली नसल होती है और इस मुर्रा जोटी में बिल्कुल टैल मेरे हिसाब से कुछ बाल ही वाइट है अंदर बाइसा दो इंच भी नहीं है एक इंच बाल दिख रहे हैं अलगी दिख रहा है साइड से आप देखिए जो इसकी टिस्ट स्पेसिंग है दो या चार अंगुल छोड़ी है काफी ज्यादा स्पेस है साइड से आप थनो में देख पार हैं सब आवाइज काफी स्यांत जुगाली कर रहे हैं नहीं तो कैमरा देखने के बाद अच्छी खासी जो बैसे हैं व अगर पहले पाए तो आप कैना अच्छी मुट्टी और इसनी नरंट वाई आप किसी किसी बैर देखने के जो इसकी मिल्किंग है बिल्कुल सौफ्ट बता रहे हैं दूसरी साइड से भी आप देख सकते हैं जो नसें और तकरीबन किस दूद की उमीद आप अपने मेडियम हाइट की जोटी है फिर से बताना चाहेंगे लेकिन अडर के मामले में मेडियम नहीं है काफी स्यांदार साइज इसका अडर का और जो थोड़े खून के लिस्से पसू होते हैं वो दूद में काफी कसीले मिलते हैं छोटे हैड की और ये देख सकते हैं आप जो हड अड़ी आपको दिखाई पड़ रही होगी पिछे से साइद सिंगल अड़ी में तो नहीं है बाकी बिलकुल पतली चामिकी है और 17-18 किलो दूद मैं तो ये कहूंगा 20 किलो वाली बैसों को छोड़ के आप 15-16-17 किलो वाली बैसे हैं वो आपको रेटों में भी ठीक और 20 किलो दूद देने वाली हैं मेरे हिसाब से तकरीबन एक महीना दूद देती हैं बाद में इसी 15-16 किलो दूद पे रहती हैं तो ये दूसरे ब्यात की जोटी बाई के पास विकरी के लिए उपलब दैसाथ में एक हर्याना पुलिस में कारियर होते हुए इतने अच्छे पसुओं का सोख इनके यहां से जो पहले भी हमारी कवरेज हुई थी काफी बड़े अडर की जोटी दिखाई थी इन्होंने उसने जिस टाइम हमने कवरेज की साए दूसी टाइम बच्चा दिया था बाई साब जी जी तो एक बार अपना संपरक नंबर बताएं अठाण में बाराई क्यासी टेटिस चुरान में अगर कोई बायर आप से खरीदता है तो आप विजवाने की विवस्ता भी करवा सकते हैं बाई बोलते हैं कि हमें दस मैंसे चाहिए पांच मैंसे चाहिए वहां तो बाई का उस जगह एक बात कहने हैं कि हमारे पास शिरफ एक बैस विकरी के लिए उपलब्द है किसी भी तरह की अधर डिटेल के लिए इनका मोबाइल नंबर है वो रेगुलर चल रहा है आप संप कोमेंट सेक्शन में जरूर बताना आपको इनकी जोटी कैसी लगी सभी बाईयों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद सभी को मेरी तरफ से नमस्कार सत्रीकाल राम राम सलाम